काफ़ी सारे स्टूडेंट पेपर तो देने जाते हैं अलग अलग प्रकार के एग्ज़ाम के लिए, लेकिन बुक्स का सिलेक्शन जो होता है उनका गलत होता है, जिस कारण उनका जो एग्ज़ाम होता है वो निकलता नहीं है। मैं देख रहा हूँ काफ़ी सारे स्टूडेंट्स अलग अलग तरह की किताब ला रहे हैं, बहुत पतली पतली ला रहे हैं और उन्हें लगता है कि उसमें पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपका अगर सिलेक्शन अच्छा नहीं है, किताबें अच्छी खासी मोटी नहीं है, उसमें डिटेल में कोई बात नहीं लिखी है, तो सिलेक्शन होना अब बहुत मुश्किल है। वन लाइनर क्वेश्चन बहुत ही कम पुटअप किए जाते हैं एग्जाम में, जिसके कारण आपका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। मैं काफ़ी बार आपके लिए बेस्ट बुक पर वीडियो लाया हूँ और कोशिश करूँगा समय समय पर आपके लिए कोई ना कोई ऐसी वीडियो ज़रूर लाऊं जिससे कि आपकी मदद हो, कोई डाउट आपके अंदर ना रहे। तो सबसे पहले आज की वीडियो है बेस्ट बुक पर। मैं आपको बेस्ट बुक बताना चाहूँगा, जिन्होंने पहले खरीद ली है उनके लिए भी, जिन्होंने नहीं खरीदी है उनके लिए भी ये वीडियो होने वाली है। कुछ इसमें नए स्टूडेंट हैं, कुछ इसमें पुराने स्टूडेंट हैं। मैं बताना चाहूँगा, देखिए सबका थिंकिंग पावर अलग अलग होती है। कोई पहले से ही, मतलब बहुत पहले से अच्छी तैयारी है किसी की, उन्हें बुक्स की अच्छी नॉलेज है। कोई नए नए हैं जिनको बुक्स की नॉलेज नहीं है, अभी अभी बुक्स पढ़ रहे हैं। किसी का लेवल कोई पढ़ने में होशियार है, कोई पढ़ने में कमज़ोर है, तो दोनों के हिसाब से मैं बुक बताऊंगा। तो सबसे पहले आती है हमारी मैथ्स की बुक। अगर किसी की मैथ बहुत कमज़ोर है या किसी पे पहले कभी कोई मैथ्स का सब्जेक्ट ही नहीं रहा हो, तो उसको कौन सी बुक खरीद ली है। जो मैं बुक बताऊंगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है, दोनों स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। मैथ्स अगर किसी की वीक है, किसी स्टूडेंट्स की, तो सबसे पहले एस डी यादव की बुक लें। एस डी यादव थोड़ी मोटी है लेकिन बहुत आसान बुक है। आप उसके एग्जाम्पल एग्जाम्पल लगाएंगे या थोड़ा बहुत थ्योरी पोर्शन देख देख के भी लगाएंगे तो आपके अच्छे मार्क्स आना शुरू होंगे। लेकिन आपको पीछे नहीं हटना है, उसमें समय देना है, एक दो घंटे, दो तीन घंटे देना है, क्योंकि आप लोग मैथ्स को पकड़ते ही नहीं हैं। एस डी यादव आपकी अच्छी हो जाती है तो आप राकेश यादव सर जी की बुक पे जा सकते हैं और उसके बाद आप आर एस अग्रवाल की बुक पे भी जा सकते हैं और किरण की बुक पे भी जा सकते हैं। जैसे जैसे आपका लेवल बढ़ता जाएगा तो वो वो बुक पे आप जा सकते हो। उसके बाद आती है जीएस। जीएस भाई काफ़ी सारे जीएस स्टूडेंट जो हैं वो जीएस का सिलेक्शन गलत कर रहे हैं, बुक्स का सिलेक्शन। तो सबसे पहले देखो, जब मैंने पढ़ी थी, मैं लास्ट भर्ती में जब हुआ था, तो जब मैंने पढ़ी थी भैया डी के राठी सर जी की बुक पढ़ी थी, बहुत अच्छी थी। मैं किसी भी बुक का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैंने पढ़ी थी तो मुझे बहुत अच्छी लगी। अभी वो शायद ऑफलाइन में ज़्यादा है, ऑनलाइन के प्रचलन में ज़्यादा दिख नहीं रही है, क्योंकि लेटेस्ट एडिशन मुझे दिखा नहीं अभी। तो मैंने डी के राठी पढ़ी थी। अगर डी के राठी ना हो तो जीएस की आप लूसेंट ले लीजिए, जिसमें सब्जेक्टिव हो, डिटेल में कोई थ्योरी वाइज दी हो, वो वाली बुक लीजिए, और एक वन लाइनर किरण की ले लीजिए।
तो वो बुक आपके लिए सफिशिएंट रहने वाली है। उसके बाद हम आते हैं आपकी रीजनिंग में। रीजनिंग की one and only Arihant master reasoning आप सभी लोग लगाइए। कोई क्वेश्चन आप पे नहीं हो रहा है तो आप भाई ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस होगी, स्पीड आएगी, स्पीड आएगी, कुछ ना कुछ क्वेश्चन होगा। आप डर के मारे उस सब्जेक्ट को पकड़ते ही नहीं हो तो नंबर कहाँ से आएगा, वो चीज़ अपने आप कमज़ोर हो जाएगी। जब हम किसी चीज़ को लगातार करते रहते हैं तो वो चीज़ धीरे धीरे हमारे अच्छी होने लग जाती है। अब आती है हिंदी। हिंदी आपको पता ही है, लूसेंट है, वन एंड ओनली लूसेंट की बुक, और लूसेंट के साथ आदित्य पब्लिकेशन की पढ़ेंगे तो बहुत अच्छा आएगा। आदित्य पब्लिकेशन में एग्जाम, प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस आते हैं, बल्कि लूसेंट में जो ब्रीफली होता है, डिटेल में हर एक चीज़ होती है, आपको वो हर एक लाइन डिटेल में पढ़नी है। और मैं वादा करता हूं, जो भी बुक्स मैंने आपको बताई है, अगर आप उनको अच्छे से पढ़ते हैं तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट रहेगा। आप बस बुक्स के प्रति पॉजिटिव रहें, अपना सपना रोज सोचते रहें कि मुझे वो वाला जो सपना है वो पूरा करना है, वर्दी पहननी है तो वर्दी पहननी है। जो भी मैंने बुक्स बताई हैं उसके बारे में मुझे कई सारे पॉजिटिव कमेंट्स और कॉल आए हैं कि भैया आपने जो भी बुक्स बताई थी मुझे उसमें मेरा अच्छा स्कोर गया है। अभी आप मेरी प्रीवियस लास्ट वीडियो देख सकते हैं, उसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने मेरे बताई हुई किताबों को पढ़ा और उनका उनसे ज़्यादा बेहतर रिजल्ट रहा।